जहीं दोस्तों कैसे हो आप सभी लोग आशा करता हूं कि आप सभी लोग बहुत अच्छे होगे दोस्तों इंडिया पोश्ट GDS यानी की भारती डाग सेवक में इन दिनों काफी सारे स्टुडेंट के मन में काफी सारे प्रस्ण जो है आ रहे हैं दोस्तों जैसे कि जिनका फर तो दोस्तो सारा जानकारी हम आपको इस वीडियो के माध्यम से देंगे तो आप लोग देखे अंत तक देखेगा सारी जानकारी पाने के लिए ठीक है ना अगर चैनल पर आप लोग नए हो दोस्तो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लिजेगा इसी प्रकार के गॉर्मन्न कि जोइनिंग कब तक होगी तो दोस्तो आप लोग ये मान करके चलिए कि जिनका फिर्स्ट लिष्ट में नाम आ गया है उनका स्वेश्ट डाइकुमेशन एक हो है Γिस्टो उसके एक महीने के बाद आप को जो है जोईनिंग होगा ठीक के थुरू या फिर ट्रेनिंग लेटर भी आफ रखता है दोस्तों उसके बाद जो आप ट्रेनिंग पे जाएंगे जैसा कि आप लोग को मालूम है कि ABPM के लिए 3-4 दिन का जो है वो ट्रेनिंग रखा गया है और BPM के लिए शायद 15 दिन के आफ़ पास का ट्रेनिंग रखा गया है ठीक है न तो ट्रेनिंग के दोरान जैसे ही ट्रेनिंग आपकी स्टार्ट होगी वो समल लिजए कि आपकी जोइनिंग भी स्टार्ट होगी जो आपका ट्रेनिंग होगा दोस्तों वो हेड आसिस में होगा उसके बाद जहां भी आपका जोइनिंग होता है वहाँ पर आप लोगों को दहाई गई है उसका DA यानि कि महेंगाई भथता भी जुड़ा बढ़ाये गया है दोस्तो कितना बढ़ाये गया है वह मैं अभी आपको clear कर देता हूं देखें पहले क्या होता था कि जो DA यानि महेंगाई भथता था वह 38 percent मिलता था अब उसे बढ़ा करके 42 percent यानि कि 42 percent कर दि वा बीपीम की जो duty रहती थी दोस्तों यानि कि ब्रांच पोश्ट मास्टर की जो duty रहती थी वो चार घंटे कर रहता था जिसके लिए उनको 12,000 रुपए मिलते थे उसके बाद अगर 5 घंटे की duty होती थी तो 14,500 रुपए मिलते थे दोस्तों अभी सुनने में ये भी आ रहा ह है तो मैं वीडियो के माध्यम से आपको फूचित करूँगा देखे बी पीम स्वरी ए बी पीम के अगर मैं बात करूँगा तो उनका 4 घंटे का 10,000 रुपए उनका फैलरी बनता था दोस्तों और 5 घंटा यदि काम होता था तो जाकर को उनका 12,000 फैलरी बनता था ठीक है न अगर अब इसमें आप लोग 4,500 फार्ट रुपए जो की महेंगाई भत्ता को और अड़ करेंगे और उसके अलावा आफिस मेंटेनेंस, HR, एलाउंस वगारा आप लोग जोड़ेंगे दोस्तों तो अब जाकर के जो बी पीम यानि के ब्रांच पोश्ट माश्टर का ग्रॉ और यह सुरवाती सैलरी है दोस्तों ठीक है न तो देख रहे हैं कि कितना अच्छा सैलरी आपका बन रहा है सुरवात में क्या था कि 10-12,000 रुपए मिलते थे लेकिन अब क्योंकि महेंगाई का जमाना है दोस्तों तो इसमें अगर फैलरी नहीं बढ़ाएंगे तो एक परि अगर बात करेंगे तो 16,000 रुपए आपको 30 सैलरी मिलेगी और यह कहीं न कहीं बहुत बड़ी खुशखबरी है दोस्तों और यह दोस्तों आप सभी लोग के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी है और आने वाला भविश जीडियस पा जो है वो उजवल दिखाई दे रहा अगला सवाल यह था कैसार कि सरीय बताईए कि अजरी क जाएगा तो यह गर को माई करतने को मिलेगा सब्सक्राइब परिजिवाश तो उसका last date आप लोग को मालूम है कि 26 तारिक है ना 26 अप्रेल है 2023 ठीक है तो उसके बाद ही जो है वो third merit list जारी किया जाएगा ठीक है तो अभी आप लोग patience रखिए कितना cut-off जाएगा सर यह बता है third merit list का तो देखे cut-off की अगर मैं बात करूँगा तो दोस्तो 85% 90% जिनका ह है उन्ही का flexion हो पाएगा ठीक है अब आप चाहते हैं कि 5% 70% वाले कंडिडेट का flexion हो जाए तो वह बहुत मुश्कील है दोस्तों वह तभी हो पाएगा जब आपने उस division से उस circle से आपने form fill किया था मैंने पिछली वीडियो बताया था कि किस division का cut-off कम गया है अगर नहीं इन सब का cut-off ज्यादा देखने को मिलेगा दोस्तों फिर फे आपको जो third merit list आएगा इसका भी cut-off आपका high ही रहेगा यह मान के चलिए कि 85% पे जो plus रहेगा जिनका number उन्हीं का flexion होगा दोस्तों उसके अलावा अगला फवाल था candidate का कि सर ये बताये क्या GDS की next vacancy जो है वो फिलक्सन प्रोसेस आपको मालूम है कब तक चलेगा दोस्तों फिलक्सन प्रोसेस की हम लोग बात करेंगे तो 36 2023 तक ठीक है ना यह last date होने वाला है दोस्तों उसके बाद ही कोई information अगर मिलती है cycle fix के vacancy के बारे में तो मैं बताऊंगा update देऊंगा दोस्तों कि जो next vacancy GDS की आ होना चाहता हूं कि अगर आप लोग चैनल पे नए हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा दोस्तों इसी प्रकार के government job के more update के लिए ठीक है ना और आप लोग केबल GDS का भरोसे मत बैठे रहे इसके अलावा और काफी सारी vacancies आई है दोस्तों आपको मेरे चैनल क का last date है दोस्तों तो इससे पहले की date समाप्त हो जाए आप लोग farm को fill कर दीजिए ठीक है तो दोस्तों यही सारा सब कुछ जानकारी देना था वीडियो अगर आपको informative लगा हो तो वीडियो को like कीजिएगा चैनल पर अगर आप लोग नए हो दोस्तों तो चैनल को subscribe कीजिए फिर मिलेंगे कि फिर नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए धन्यवाद